अनाईय कोट में आज होने वाली सुनवाई वो टल गई है अब मामले में अगली सुनवाई जो है वो 25 जनवरी से होगी पीठा सीन अधिकारी के छुटी पर यानि अवकाश पर रहने के चलते ये सुनवाई फिलहाल टली है जेल प्रश्वासन की ओर से आरोपियों के पेश व है वो अखाश पर है इसके वज़े से कि फैसला यहां पर लिया गया है अनाईय कोट में आज सुनवाई होने वाली थी सभी की नजरे इस पर थी लेकिन फिलहाल आपको बता दे इस पुरे मामले में अपडेट कि कनहिया लाल हत्या कांड की जो अगली सुनवाई है वो होग यह सत्रा साल से प्रोविजन स्टोर चला रहे थे और हर दिन आठ से नौ हजार का बिजनस करते थे अचानक से यह दो गुना हो गया जानना चाहते हो कैसे तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करें को होगी एक जगर ने हत्या कांड और सत्या कांड के बार कोट की प्रोसीडिंग्स लगातार जारी है लेकिन इस बीच आपको बताएं कि अगली सुनवाई होगी वो होगी 25 तारिव को महेश पारी खमाई स्योगी जादा जानकारी के साथ पूल लाइन पर कनेक्ट हो गए हैं महेश क्या वज़े रही सुनवाई टलने की और अगर 25 जनवरी को इसमें जो अगली सुनवाई होगी उसमें क्या चीज़े निकल कर सामने आ सकती हैं पता है इसको टेखने को वाद्ट के विशेश के श्री प्रसेंग्यान पर आदा शौणता यांदिक जो पुलिस की ओटे चार्ड छीड फाइल की गई है उससे को सुच्रार करें या उसमें कुछ कमिया है इस बारें को लेकि को अपना निरने देगा उसको टेकनिकल वास्चा में इन थार्वे कि अन्ट इसके बाद č争ट कीये जाती है कि यृव और विद्याँ के अजय द्रम में रॉपि उप्राइब क्या है और यह थे बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारे उगले महेश, तो हमारी सेरोगी महेश जोने पूरी ख़वर बताई कि आखिर पीटासी नदिकारी का उकाश पर जाने के चलते ये सुमाई फिलहाल ताली गई है, अगली सुमाई 25 जन्वरी कोगी कोड के प्रोसेडिंस किस तरीके स आगे बढ़ेंगी, वो भी हमने आपको बताया, जैपुर से अगली ख़वर भी है, सिक्षक भरती परिक्षा पेपर लीक मामले से जुड़ी ये ख़वर आ रही है, आरोपियों के संपत्यों पर आप, ये 17 साल से प्रोविजन स्टोर चला रहे थे, और हर दिन 8 से 9000 का बि कर दोगमिन से मामले से जुड़ी ख़वर ठोगर को बिम दो गवर इन 4 सोग से रहे झाल झाल